हेलो एवरीवन, आप मेरे हाथ में एक कटोरी देख रहे हैं जिसमें एक लिक्विड मिक्सचर है जो कि बालों के लिए एक बहुत ही बेनिफिशरी मास्क, नरिशिंग मास्क बनाया है मैंने। गाइस ट्रस्ट मी, जब मैंने इसको फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया I got a awesome beautiful and smooth result on my hairs. So इसलिए मैं ये रेमेडी आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहती थी। तो यहाँ पर पहले सबसे पहले हमने अपने बालों की दो पार्टीशंस कर लेनी है एंड मास्क को अच्छे से अप्लाई कर लेना है एंड वीडियो में बताऊंगी इसके बाद कि इसको बनाना कैसे है। ये गाइस हमारे बालों को अच्छे से प्रोटीन देगा, नरिश करेगा, स्मूथ करेगा, हमारे बालों को शाइन देगा। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स है गाइस, बहुत सारे। तो एक बार इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई करें। एंड इसमें जितने भी प्रोडक्ट्स डाले वो हमारे घर की किचन में हमें बड़े आराम से अवेलेबल हो जाएंगे, तो हमें बाहर से पैसे खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो शुरू करते हैं वीडियो के साथ कि इसको बनाना कैसे है। तो यहाँ पर पह-, सबसे पहले मैंने एक मिक्सी ले ली, मिक्सी ब्लेंडर कुछ भी आप ले सकते हो इसको मैश करने के लिए। एंड एक फ्रेश लीफ लिया है मैंने एंड दो बनानास लिए हैं एंड साथ में मैंने हनी लिया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बनानास के छिलके को उतार लिया एंड मिक्सी के जार के अंदर उसको डाल दिया है। दोनों बनानास मैंने अच्छे से डाल दिए हैं। इसके बाद हमने एलोवेरा लीफ को, अ, साइड से कट करके, हमें ये येलो पार्ट बिल्कुल भी नहीं चाहिए, ये आपके बालों के लिए अच्छा नहीं होता, तो हम पहले इसको कट कर देंगे। उसके बाद साइड्स के, अ, तीखे जो पार्टिकल्स होते हैं उसको कट कर देंगे अच्छे से। एंड कट करने के बाद गाइज हमने इसके अंदर का पल्प यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैंने लीफ के ऊपर का, अ, स्किन अच्छे से निकाल दिया है। एलोवेरा का पल्प हम मिक्सी के जार के अंदर, अ, डाल देंगे ताकि हम इन सबको अच्छे से ब्लेंड कर सकें। गाइस जितने भी प्रोडक्ट्स इस समय मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, इसमें गाइस बालों के लिए ढेर सारी बेनिफिशियरी प्रॉपर्टीज़ होती है, चाहे एलोवेरा लीफ है चाहे बनाना है। इसके बाद हम हनी ऐड करेंगे, तो ये सब चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियरी होती है। एंड यहाँ पर मैंने, अ, वन स्कूप हनी डालने के बाद थ्री टेबल स्पून यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया, यानी सरसों का तेल। अगर आपके फ्रीजी हेयर हैं तो आप कैस्टर ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल सबसे बेस्ट पार्ट लगता है इसमें, तो इसलिए मैंने इसको मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है इसके लिए। तो यहाँ पर हमारा मिक्सचर अच्छे से रेडी हो चुका है, हमारा मास्क रेडी है। एंड ये मेरा आफ्टर रिज़ल्ट है लगाने के बाद। And you can see the shine guys. और सीरियसली मैं बताऊं तो मेरे बाल बहुत ही स्मूथ लग रहे थे। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं।